अगर आप भी pan card के pdf को ओपन करते हैं तब आपसे password पूछा जाता है, यानी कि आपने एनएसडीएल या यूटीआई के माध्यम से pan card अप्लाई किया है और pan card अप्लाई करने के बाद pan card को डाउनलोड किया है और आप pan card को ओपन करते हैं तब यहाँ पे आपको दिस फाइल इज़ प्रोटेक्टेड और password पूछा जाता है और आपको password पता नहीं है तो सिर्फ दो मिनट में ही आप password को किस तरीके से पता कर सकते हैं, क्या आप password डालेंगे, इसकी कंप्लीट प्रोसेस इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, तो आप इस वीडियो पे बने रहें। जैसा कि यहाँ पे हमने एनएसडीएल या यूटीआई यूटीआई के माध्यम से दोनों ही वेबसाइट में किसी से भी आपने pan card को अप्लाई किया है, pan card को बनाया है और आप pan card के pdf को ओपन करते हैं। जैसा कि यहाँ पे हम pan card के जो pdf है हमारे पास यहाँ पे डॉक्यूमेंट में रखा है, तो हम इस pdf पे हम क्लिक करते हैं। जैसे कि यहाँ पे आप डॉक्यूमेंट पे जाएंगे, फाइल मैनेजर में जाएंगे और यहाँ पे आप डॉक्यूमेंट वाले ऑप्शन पे जाएंगे और यहाँ पे आपका जो pdf रखा है, यहाँ पे हमने pdf जो डाउनलोड है हमारा यहाँ पे pan card का, इस pan card के pdf पे जब हम क्लिक करते हैं तो क्लिक करते हैं यहाँ पे हमसे password पूछा जाता है और देख सकते हैं दिस फाइल इज़ प्रोटेक्टेड और password, यहाँ पे हम password डालेंगे तब ये pdf open होगा, बिना password के pdf open नहीं होता है। तो क्या आपको password डालना है, तो सबसे पहले आपको याद रखना है आपको अपना डीओबी डालना है, यानी कि डेट ऑफ बर्थ, यानी कि आपका जो डेट ऑफ बर्थ है वो यहाँ पे आप फिल करेंगे तब ये pdf open होगा। आप डेट ऑफ बर्थ में आपको डालना है आपका एक जनवरी 2000 है, तो आपको डालना है zero one zero one two triple zero, आपको ये यहाँ पे एंटर करना है। पूरा डेट ऑफ बर्थ बिना आ, वो डाल के फिलअप करना है और ओपन पे जब आप क्लिक करेंगे तो आपका pan card का जो pdf है वो ओपन हो जाएगा। तो इस तरीके से आप pan card को pdf को ओपन कर सकते हैं।